नमस्ते दोस्तों, jaipur jaayka में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज हम राजस्थान की फेमस lehsun ki chutney बनाएंगे। बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है ये और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा होता है इसका। तो एक बार आप बना के ज़रूर देखें। तो आइए बनाते हैं इसे। तो ये देखिए, lehsun ki chutney बनाने के लिए हमें इस तरह की साबुत लाल मिर्चियाँ चाहिए। तो ये तीखी mirch नहीं लेनी है हमें, थोड़ी बड़ी और मोटी mirch लेंगे तो आप ये तीखी नहीं होती है। तो इन्हें पीसने के लिए आप भिगो भी सकते हैं पहले गर्म पानी में, या इन्हें डायरेक्ट भी पीस लेंगे। तो थोड़ी सी मैंने lehsun की कलियाँ ली हैं, ये पंद्रह से बीस मिर्चियाँ हैं। और इस तरह से देखिए, इस तरह इतना सारा lehsun मैंने काट लिया बहुत बारीक बारीक। इसका हम तड़का लगाएंगे। और मसालों में देखिए जीरा है, धनिया पाउडर है और हल्दी है। ये सब भी आप टेस्ट से लें थोड़ा थोड़ा। और लास्ट में इसमें हमें घी की ज़रूरत पड़ेगी, उससे lehsun ki chutney का टेस्ट दुगना हो जाएगा और इसका तीखापन भी थोड़ा बैलेंस हो जाएगा। तो एक मिक्सर जार में देखिए हम ये मिर्चियाँ डालेंगे और lehsun डालेंगे और ये मसाले डालेंगे, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। आप चाहें तो मिर्चियों को पहले गर्म पानी में भिगो सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा पानी से पीसना है और एक बिल्कुल महीन paste नहीं बनाना है। ये देखिए इस तरह से दानेदार हमें mirch को रखनी है। तो आप इस तरह का ही टेक्सचर रखें इसका। तो देखिए एक पैन में हम तेल गरम करेंगे और तेल गरम होने पर जीरा डालेंगे। और जैसे ही जीरा तड़केगा, हमने जो बारीक lehsun काट के रखे थे हम वो इसमें डाल देंगे। तो देखिए काफ़ी सारा lehsun लिया है मैंने यहाँ। और इसको हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन होकर ऊपर आ जाएगा। तो इसे कच्चा बिल्कुल नहीं रखना है। देखिए ऊपर आ गया है ये तैर कर और कलर भी चेंज हो चुका है। अब जो हमने paste तैयार किया था mirch का, वो हम इसमें डाल देंगे। देखिए कितनी अच्छी lehsun की chutney दिख रही है। और मिक्सी में जो चिपकी रह जाती है थोड़ी सी chutney, उसको हम थोड़ा पानी डालकर निकाल लेंगे और इसको पाँच से सात मिनट ढक देंगे मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए सिर्फ इतने से टाइम में ये कुक हो गई है, बिल्कुल तैयार है बनकर। तो अब इसमें हम नमक डालेंगे टेस्ट से और यहीं पर हमें देसी घी डालना है। इससे इसका mirch बैलेंस होगी और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए आप सर्व करने के लिए रेडी हैं। आप इसको थोड़ा मिला लीजिए, आप चाहें तो धनिया पत्ता डालिए, बाकी ये वैसे ही अच्छी लगेगी। और रोटी पर खाइए इसे आप, बहुत ही टेस्टी chutney है, तुरंत बन गई है और ये कई दिनों ख़राब भी नहीं होगी। आप इसे स्टोर करके फ्रिज में रखिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें।